आप देख रहे हैं बीबीसी और मैं हूं विदित मेहरा और आज बात करेंगे ब्रिटेन में होने वाले चुनाव की। गुरुवार को संसद के निचले सदन हाउस ऑफ कॉमन्स की साढ़े छह सौ सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे। आज इसी पर हमारी खास पेशकश, जिसमें हम चुनाव के अहम मुद्दों के साथ-साथ फ़ोकस करेंगे अपनी किस्मत आजमा रहे उन भारतीय और पाकिस्तानी मूल के चेहरों पर जिन पर है ब्रिटेन में बसे दक्षिण एशियाई समुदाय की नजरें। पिछले चार सालों से ब्रिटेन की राजनीति में ब्रेक्सिट का मुद्दा छाया हुआ है। 2016 में हुए रेफरेंडम में ब्रिटिश मतदाताओं ने यूरोपीय यूनियन से अलग होने के पक्ष में वोट डाला था, लेकिन इसे लागू कराने में ऐसा सियासी घमासान मचा कि देश में चार सालों के अंदर तीसरी बार आम चुनाव हो रहे हैं। इस चुनाव में ब्रेक्सिट के अलावा और कौन से मुद्दे हावी हैं और कैसे होता है प्रधानमंत्री का चुनाव, आइए देखते हैं इस खास रिपोर्ट में।
ब्रिटेन की राजनीति के लिए बीते कुछ साल मुश्किलों भरे और अप्रत्याशित रहे हैं और इन्हीं सियासी उतार चढ़ाव के बीच वहां 2015 के बाद तीसरी बार चुनाव हो रहे हैं और ये सब हो रहा है ब्रेक्सिट की वजह से। ब्रेक्सिट की वजह से समाज बंटा, दो प्रधानमंत्रियों की कुर्सी गई
Whether that means Brexit.
और ब्रितानी संसद में ऐसा गतिरोध बना जिसे मौजूदा ब्रितानी प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन भी तोड़ नहीं पाए। उनकी सरकार के पास ब्रेक्सिट डील को पारित कराने के लिए पर्याप्त वोट नहीं थे, जिसकी वजह से बोरिस जॉनसन ने समय से पहले चुनाव करवाने की घोषणा की ताकि संसद में कंजर्वेटिव पार्टी की स्थिति और मजबूत हो सके। और ऐसा करने के लिए उन्हें चार करोड़ साठ लाख मतदाताओं के ज्यादा से ज्यादा वोट हासिल करने होंगे। ब्रिटेन में मतदाता सीधे प्रधानमंत्री नहीं चुनते, बल्कि वो सांसदों का चुनाव करते हैं जो कि संसद में उनके इलाके का प्रतिनिधित्व करता है। ब्रितानी आम चुनाव में जीतने वाले उम्मीदवार को संसदीय क्षेत्र में अन्य उम्मीदवारों के मुकाबले ज्यादा वोट हासिल करने होते हैं। इस व्यवस्था को फर्स्ट पास्ट द पोस्ट कहा जाता है और जिस पार्टी के पास ज्यादा सांसद होते हैं वो सरकार बनाती है। किसी भी पार्टी को अकेले सरकार बनाने के लिए 326 सांसदों के बहुमत की जरूरत होती है और सबसे बड़े दल का नेता प्रधानमंत्री बनता है। और ओपिनियन पोल्स के हिसाब से इन दोनों में से ही किसी एक के पीएम बनने की संभावना है। जुलाई में प्रधानमंत्री टेरेसा मे के इस्तीफे के बाद कंजर्वेटिव पार्टी की कमान बोरिस जॉनसन ने संभाली। उनके चुनाव प्रचार का संदेश है, अक्टूबर में ईयू नेताओं के साथ उन्होंने जो ब्रेक्जिट डील की थी उसके तहत ब्रिटेन को ईयू से बाहर निकाला जाए। जेरेमी कॉर्बिन मुख्य विपक्षी लेबर पार्टी के नेता हैं। वो ब्रेक्जिट डील पर दोबारा नेगोशिएशन के बाद उस पर जनमत संग्रह करवाना चाहते हैं।
पर सिर्फ ब्रेक्सिट ही चुनावी मुद्दों में शामिल नहीं है। दूसरे जरूरी मुद्दों में शामिल है राष्ट्रीय स्वास्थ्य सेवा यानी एनएचएस की फंडिंग, आर्थिक असमानता और जलवायु परिवर्तन। तो पार्टियां और उम्मीदवार जमकर कैंपेन कर रहे हैं और मतदाताओं का वोट हासिल करने के लिए तमाम वादे कर रहे हैं। और अब गुरुवार को मतदाताओं को फैसला करना है कि टेन डाउनिंग स्ट्रीट में कौन रहेगा।
बीते कई सालों में ब्रिटेन में दक्षिण एशियाई समुदाय के लोगों की संख्या तेजी से बढ़ी है और अब तो भारत, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश जैसे देशों से आए लोगों की सरकार बनाने में अहम भूमिका हो गई है। यही वजह है कि पार्टियां दक्षिण एशियाई मूल के लोगों को लुभाने की हर मुमकिन कोशिश कर रही हैं और ऐसे उम्मीदवारों की संख्या भी बढ़ रही है। हमारे साथ इस पर चर्चा के लिए मौजूद हैं बीबीसी संवाददाता वंदना। वंदना, आपसे जानना चाहेंगे कि चुनाव में दक्षिण एशियाई समुदाय के क्या अहम मुद्दे हैं?
विदित, मुद्दे जो हैं वो भले ही वो एशियन ओरिजिन के लोग हों, लेकिन वो रहते तो ब्रिटेन में ही हैं। तो जो मुद्दे जो ब्रिटिश इलेक्शन में जो मुद्दे सबके लिए अहम है वो इनके लिए भी अहम है। तो ब्रेक्सिट तो है ही है, इस पे तो पूरा चुनाव ही लड़ा जा रहा है, क्योंकि जैसे भारतीय मूल के लोगों की ही बात करें तो बहुत से ऐसे लोग हैं जो यहाँ से वहाँ जाकर अपने बिजनेस कर रहे हैं, तो उनके लिए बड़ी अनिश्चितता की स्थिति बनी हुई है कि आखिर ब्रेक्सिट में क्या होगा। तो वो इंतज़ार कर रहे हैं कि एक बार फैसला आ जाए तो वो अपनी जो बिजनेस नीड्स हैं उनको बिजनेस रखना है यूके में या उसे बाहर ले जाना है, तो वो शायद तय कर पाएँ। तो एक मुद्दा तो ब्रेक्सिट जो सबके लिए है। दूसरा बड़ा मुद्दा है इमिग्रेशन का। इमिग्रेशन को लेके जो समाज है वहाँ का वो बहुत बटा हुआ है, पॉलिटिक्स भी बटा हुआ है कि कुछ लोगों को लगता है कि इमिग्रेंट्स जब आते हैं उनके देश में, यानी कि भारत या दूसरे देशों से, वो एक अच्छी चीज़ है, इकॉनमी को बढ़ावा देती है। कुछ लोगों को लगता है कि ये ये एक तरह से उनके लिए बुरी चीज़ है कि उनके लोगों, वहाँ के जो मूल लोग हैं उनकी नौकरियाँ जा रही हैं।
मूल, हाँ।
तो इमिग्रेशन पर दोनों पार्टियों का क्या रुख है, इसे लेकर बहुत निगाह लगाए हुए हैं जो भारतीय मूल के, दक्षिण एशियाई मूल के लोग हैं। इसके अलावा वहाँ पे जो लोकल बहुत बड़ा इशू है वो है वहाँ की स्वास्थ्य सेवा। वहाँ पे उसको एनएचएस कहा जाता है।
जी।
तो उसको लेके बहुत विवाद है कि क्या उसमें वो चरमरा रही है, उसका स्तर गिर रहा है, उसमें लोग कहाँ से आए। तो ये मुद्दे लोकल हैं, लेकिन जो भारतीय मूल के लोग हैं उनके लिए भी उतने ही अहम हैं।
जी, और ब्रिटेन के भारतीय मूल के उम्मीदवारों की अगर बात करें तो प्रीति पटेल की भी चर्चा हो रही है। बोरिस जॉनसन कैबिनेट में वो गृह मंत्री हैं। प्रीति इससे पहले भी टेरेसा मे सरकार में मंत्री रह चुकी हैं। आइए नजर डालते हैं प्रीति पटेल के सियासी सफर पर बीबीसी संवाददाता गगन सबरवाल की इस रिपोर्ट से।
लंदन से इक्यावन मील दूर बसा विटन एक परंपरागत शहर है। इसे साल 2010 में संसदीय क्षेत्र का दर्जा मिला। तब से लेकर अब तक प्रीति पटेल यहाँ की एमपी है।
विटम की आबादी सिर्फ पच्चीस हजार है और दुनिया के बाकी देशों से बसे लोग यहाँ लंदन के मुकाबले काफी कम है। साल 2010 से प्रीति पटेल ने एक बहुत ही लंबा सफ़र तय किया है। वो आज ब्रिटिश पॉलिटिक्स की एक बहुत ही पावरफुल पोजीशन हेड करती है। वो इस देश की होम सेक्रेटरी है और एथनिक माइनॉरिटी कम्युनिटी की वो पहली ऐसी महिला है जो कि इस देश की होम सेक्रेटरी बनी है। चौतालीस साल की प्रीति पटेल एक गुजराती परिवार से ताल्लुक रखती है जो युगांडा से यूके आया था। प्रीति पटेल यूके की पूर्व प्रधानमंत्री मार्गरेट थैचर से प्रेरणा पाकर राजनीति में आई। वो किशोर उम्र में ही टोरी पार्टी में शामिल हो गई थी। यूके के गृह मंत्री बनने से पहले प्रीति पटेल अंतर्राष्ट्रीय विकास से जुड़े मामलों और रोजगार मंत्रालय को भी संभाल चुकी है। इस नगर में रहने वाले ज्यादातर लोगों को अपनी सांसद की उपलब्धियों पर गर्व है। प्रीति पटेल का गृह मंत्री बनना यूके में दक्षिण एशियाई लोगों की अहमियत के बारे में बताता है। Gagan Sabharwal, BBC News, Witham.
तो काफी रोमांचक सफर रहा प्रीति पटेल का।
बहुत ऊंचे पद पे पहुंच गई हैं। विदित, मैं बता दूं कि 1987 में जो भारतीय मूल के एक सांसद थे और पिछला जो 2017 का चुनाव था उसमें 12 सांसद थे जो भारतीय मूल के थे और इस बार करीब करीब 25 उम्मीदवार हैं।
अच्छा,
तो उम्मीद की जा रही है कि संख्या बढ़ेगी, जिसमें पाकिस्तानी और बांग्लादेश मूल के लोग भी शामिल हैं।
पाकिस्तान की जहां बात है तो पाकिस्तानी मूल के साजिद जावेद भी मौजूदा ब्रिटेन सरकार में अहम भूमिका में है। बोरिस जॉनसन ने उन्हें वित्त मंत्री की जिम्मेदारी सौंपी थी। एक नजर साजिद जावेद के सियासी सफर पर।
ब्रिटेन का एक छोटा सा शहर ब्रॉम्सग्रोव, बर्मिंघम से महज 30 मिनट में यहाँ पहुंचा जा सकता है। पाकिस्तानी मूल के साजिद जावेद साल 2010 से ही यहाँ के सांसद हैं। पिछले नौ सालों में साजिद जावेद ने एक लंबा राजनीतिक सफर तय किया है। आज ब्रिटिश सरकार में वो प्रधानमंत्री के बाद दूसरे सबसे ताकतवर शख्स हैं। उनचास साल के जावेद ब्रिटेन के वित्त मंत्री हैं। इस पद पर पहुंचने वाले वो पहले दक्षिण एशियाई नागरिक हैं। साजिद जावेद के माँ-बाप 1960 में पाकिस्तान से ब्रिटेन आए थे। उनका जन्म मैनचेस्टर में हुआ, लेकिन वो ब्रिस्टल में पले बढ़े, जहां उनके पिता बस ड्राइवर के तौर पर काम करते थे। राजनीति में आने से पहले उनका बैंकिंग में कामयाब करियर था।
साजिद जाविद ब्रिटेन के गृह मंत्री और संस्कृति मंत्री भी रह चुके हैं। अपने राजनीतिक सफर में वो कई विवादों से घिरे रहे। उनके गृह मंत्री रहने के दौरान शमीमा बेगम की ब्रितानी नागरिकता रद्द करने का फैसला बेहद विवादित साबित हुआ था। हालांकि एक बात तो साफ है कि ब्रितानी राजनीति में साजिद जाविद की सफलता से ब्रिटेन में बसे दक्षिण एशियाई समुदाय को हौसला जरूर मिलेगा। मूल रूप से ब्रितानी न होने के बावजूद वहां की राजनीति में अपनी पहचान बनाने की उनकी दास्तां दिलचस्प है।
ब्रिटेन के दक्षिण एशियाई लोगों के बीच कश्मीर भी एक अहम चुनावी मुद्दा है। वहां का ब्रैडफोर्ड दक्षिण एशियाई समुदाय की आबादी वाला सबसे बड़ा शहर है। वहां रह रहे भारतीय और पाकिस्तान मूल के लोग कश्मीर को लेकर क्या सोचते हैं और लेबर पार्टी से क्यों नाराज हैं भारतीय समुदाय के कुछ लोग, देखिए बीबीसी संवाददाता जुबैर अहमद की इस खास रिपोर्ट में।
ब्रैडफोर्ड की 43 प्रतिशत आबादी दक्षिण एशियाई मूल की है। इसमें पाकिस्तानी मूल के कश्मीरी बहुमत में हैं। यहाँ के दो उम्मीदवार भी पाकिस्तानी कश्मीर के हैं। ब्रैडफोर्ड स्थित पाकिस्तानी मूल का व्यापारी परिवार, कश्मीर इनके लिए एक अहम चुनावी मुद्दा है।
इस वक्त जो हमारे दो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हैं वो कश्मीर से ही हैं। उनके लिए कंसर्न है कि वहाँ क्या हो रहा है, तो उनके लिए यही कि वोटर्स कहेंगे कि उनकी आवाज़ उठाई जाए पार्लियामेंट में, वो इशू रेज किया जाए भाई क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। तो इस सिलसिले में ये है कि यहाँ पे होगा उस पर।
इस मुद्दे ने भारतीय और पाकिस्तानी मूल के लोगों के बीच नफरत की एक दीवार सी खड़ी कर दी है।
I don't really think as a community
एक समुदाय के रूप में हम एक दूसरे का साथ निभाते आए हैं। मुझे नहीं लगता कि हमने कभी संबंधों को खराब करने की कोशिश की है, बल्कि एक दायरे में ही रखा है।
think we've ever attempted to climb the wall in that sense.
Hindu समुदाय के लिए भी कश्मीर का मुद्दा अहम है।
जितने भी हमने लेबर एमपीज़ को सुना है, वो उनका सबका यही ख्याल है कि जो उनसा थ्री आर्टिकल 370 है, that's not according to constitution, क्योंकि मोस्ट ऑफ द जो उनसे यहाँ पे एमपीज़ हैं, they are all from Pakistani origin. जो उनसे लेबर पार्टी का, जो उनसे इंडियंस का ख्याल है कि वो they are more towards Muslim majority, Muslim side को ज़्यादा, and they are not with the Indian population.
Labour party ने अपने चुनावी मैनिफेस्टो में कश्मीर पर अधिक हस्तक्षेप करने वाली नीति का वादा किया है। पार्टी की इस कश्मीर पॉलिसी ने भारतीय हिंदुओं को इससे दूर कर दिया है।
ये जो कॉर्बिन ने आर्टिकल 370 के कुछ खिलाफ बोला था, तो उस वजह से भी कुछ इंडियन कम्युनिटी कंजर्वेटिव को सपोर्ट करने लग गई और उधर शिफ्ट हो गई।
भारतीय मूल के लोगों का तर्क यह है कि कश्मीर यहाँ के चुनाव या यहाँ की राजनीति का हिस्सा नहीं होना चाहिए।
मेरे विचार में ऐसा है कि ये हमारे भारत पाकिस्तान का मैटर है। यू यूके या फिर दूसरे गवर्नमेंट को उतना या यहाँ के लोगों को उतना इंटरफेयर नहीं करना चाहिए उस मैटर में।
दक्षिण एशिया के मूल के लोग पार्टियों की कश्मीर नीति के आधार पर वोट ज़रूर देने वाले हैं, लेकिन वो ये भी महसूस करते हैं कि ये मुद्दा केवल चुनाव तक ही सीमित रहेगा। जुबैर अहमद, बीबीसी, ब्रैडफोर्ड।
तो दक्षिण एशियाई मूल के लोगों को लेकर कश्मकश में ब्रिटेन के राजनीतिक दल। वरना अगर ब्रिटेन में रह रहे भारतीयों की बात करें तो उन्हें ये चुनाव कैसे प्रभावित कर सकते हैं?
पहले तो एक बार जो अभी हमने रिपोर्ट सुनी तो मैं ये बताना चाहूँगी कश्मीर जो भारत का एक तरह से मुद्दा है वो कहीं ना कहीं कुछ हद तक ब्रिटेन के इलेक्शन में भी मुद्दा बन गया है।
हम्म।
कई ब्रिटिश हिंदू संगठन है जिन्होंने आपत्ति जताई है लेबर पर कि उन्होंने इस तरह का स्टांस लिया कि कश्मीर पे, और एक तरह से डिवाइड हो गए हैं जो लोग ट्रेडिशनली कुछ भारतीय लोग जो लेबर को वोट करते आए हैं, तो ये आशंका है कि उनमें से कुछ जो दूसरी पार्टी है कंजर्वेटिव पार्टी उस पर शिफ्ट हो सकते हैं।
हाँ। ओके।
दूसरी जो बात की आपने कि किस तरह से प्रभावित कर सकते हैं ये ये नतीजे, जाहिर सी बात है, जैसे हमने शुरू में बात की कि इसमें ब्रेक्सिट पे नई सरकार आएगी, कुछ क्लैरिटी होगी, इमिग्रेशन की उसकी नई पॉलिसी क्या होगी, ये दोनों मुद्दे भारतीयों को प्रभावित करेंगे।
हम्म। हम्म।
क्योंकि अभी बोरिस जॉनसन बोल चुके हैं कि वो चाहते हैं कि एक हद तक ही इमिग्रेंट्स जो हैं वो यूके में आएँ, तो कौन सरकार आएगी, उसकी नीति क्या होगी, इस सब का जो है कहीं ना कहीं जो भारतीय मूल के लोग हैं उन पर असर पड़ेगा। और भारतीय मूल के लोग भी छोटे स्तर तक ही सही इलेक्शन के नतीजों पर असर डाल सकते हैं, क्योंकि अभी एक एक वोट कीमती है, तो जाहिर है इसीलिए वो भी कर रहे हैं भारतीय मूल के लोगों को।
जी, और मैंने ऐसा भी सुना वंदना कि अगर वोटिंग के दिन कोई वोट डालने की स्थिति में ना हो तो वो किसी और को अपनी जगह भेज सकता है और वो वोट डाल सकता है, क्या सही है?
जी जी, जब मैं नई नई जब मैं ब्रिटेन में रहने गई तो मेरे लिए भी बड़ी अजीब चीज़ थी, लेकिन ये आपको पहले से नॉमिनेट करना होता है। आपको पता है कि आप इस दौरान मान लीजिए छुट्टियां मनाने जा रहे हैं, कहीं आप नहीं रहेंगे, तो आपकी वोट ज़ाया ना जाए, तो आप मैं विदित को नॉमिनेट कर सकती हूँ कि आप मेरी जगह वोट करिए, उसकी एक प्रक्रिया है।
हम्म।
ज़ाहिर अगर उस दिन कोई बीमार हो गया, कुछ इमरजेंसी हो गई, तो भी प्रावधान है, शाम तक एक समय तय होता है।
जी।
और इसके अलावा एक दिलचस्प बात जो बहुत मुझे लगी वो ये कि हाउस ऑफ लॉर्ड्स, जैसे यहाँ पे राज्यसभा है, वहाँ पे जो अपर हाउस है, उनके सदस्यों को वोट करने की इजाज़त नहीं होती पार्लियामेंट्री इलेक्शन में।
जी।
और जो क्वीन है, महारानी है, उनके ऊपर भी लेकर भी वो लीगली तो वोट कर सकती है, लेकिन आ, एक तरह से एक परंपरा है कि वो न्यूट्रल रहती हैं, तो वो भी वोट नहीं करती हैं।
अच्छा। अरे वाह वंदना, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तो ये थी ब्रितानी आम चुनाव पर हमारी खास पेशकश। आपको कैसी लगी ये बातचीत बताने के लिए मुझे आप सीधे ट्वीट कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है एट बीबीसी विदित। आज के लिए बस इतना ही।